मद्य प्रदेश की सत्ता बचाने में जुटे सिवरा सिंग चोहान प्रदेश में करेंगे कई बड़े बदलाव मद्य प्रदेश में मिशन 2023 को लेकर भासपा सियासी जमावट में जुट गई है 2023 के बिधान सभाचुनाव को देखते हुए भासपा सरकार और संगठन में खाली पदों को जल्द भर सकती है अटकली इस बात की भी है कि 2023 के विधान सभाचुनाओं को देखते हुए आसंतुष नेताओं को मनाने के लिए जल्द ही निगम मंदलों में निगम मंदलों में निगम मंदलों में नई निगम मंदलों में नई निगम मंदलों में नई निगम मंदलों में संभावित फेर पहले आज मुख्य मंद्री नीवास पर मुख्य मंद्री शिवराज सिंग चोहान और पार्टी के प्रदेश अध्यच बीडी शर्मा ने रीवा संभाग के बिधायकों के साथ बैठक की माना ज़ाराय के बैठक में बिंध की मौजूदा राजनीती की स्थितियों पर चर्चा की गई है गौर्तलव है कि लंबे समय से शिवराज सिंग चोहान मंत्री मंदल में बिंद्र छेत की उपेच्छा का आरोपी पार्टी के नेता को ही लगा रहे हैं इसके अलावा बिंध से आने वाले कई भास्पा बिधायक अपनी ही पार्टी के खिलाब मोर्चा खोले संगठन में बिंध छेतर को आने वाले समय में प्रतिनिधुत दिया जा सकता है बिंध के साथ महा कौसत छेतर के नेताओं को भी आने वाले समय में सरकार और संगठन में महात्पूर जिम्मेदारी मिल सकती है गौर्तलव है कि मद्व प्रदेश की सिवराज सरकार और बीज पाय और पंचाय चुनाव के बार पार्टी की समिच्छा बैठक हो रही है। के हिसाब से मुख्य मंत्री सही 36 मंत्री बन सकते हैं।